जो मैं आपके सामने वीडियो रखूंगा ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है और मोस्ट एक्टिव स्टॉक की लिस्ट में ये कंपनी आ गई है, यानी कि IREDA, यानी कि हम कह सकते हैं कि Indian railway energy Dev agency limited. और ये स्टॉक तीन सौ एक रुपये पे ट्रेड कर रहा है, जो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। लगभग 6.16% ये स्टॉक बढ़ चुका है और पूरे पाँच दिन में ये स्टॉक लगभग 27% तक बढ़ गया है। अब सवाल यही है कि भाई अब आगे क्या और कितना बढ़ सकता है, यहाँ कंपनी को लेकर क्या न्यूज़ क्या अपडेट आई है वो सब जानेंगे। आज की अपडेट क्या है वो सब कवर करेंगे। इसी के साथ हम ये भी देखेंगे कि भाई इन्वेस्टर और ट्रेडर किस तरह से इस कंपनी में इन्वेस्टेड हो रहे हैं। ओवरऑल जो भी इस कंपनी के रिगार्डिंग होगा, आसपास जितनी भी न्यूज़ होंगी इस कंपनी की, वो सब सब हम कवर करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर आप इस वीडियो को आखिरी तक देखिए ताकि आपसे कोई भी अपडेट मिस ना हो और आप एक अपना असली डिसीजन बना सकें, एक सही डिसीजन बना सकें कि अब आपको करना क्या है आगे। Indian railway energy Dev agency limited जो कंपनी है फिलहाल अभी तीन सौ रुपये पे ट्रेड कर रही है और स्टॉक में काफ़ी ज़्यादा हलचल हो रही है। अभी आप देखेंगे तो जब से मैंने वीडियो स्टार्ट करी है लगभग दो रुपये तक नीचे खिसक गया है स्टॉक। अब यहाँ पर हम पहले ये देखेंगे कि भाई वॉल्यूम क्या चल रहा है, उसके बाद चीज़ें आगे डिस्कस करेंगे। मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो दो सौ निन्यानवे पे स्टॉक आ चुका है, स्टॉक में थोड़ा सा डाउनफॉल आ रहा है। और यहाँ पर आप देखेंगे तो जो एडवांस चार्ट है वो क्लियरली दिखा रहा है कि भाई ये स्टॉक है इक्कीस जून से इस कंपनी में जो तेज़ी आई है वो काफ़ी ज़्यादा इनक्रेडिबल है, यानी कि बहुत अच्छी तेज़ी कंपनी ने इधर दिखाई है। इक्कीस जून से लेकर अभी तक बहुत अच्छी स्पीड से स्टॉक बढ़ा है। और सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होता है वॉल्यूम। किसी भी कंपनी के वॉल्यूम से आइडिया लग जाता है कि इस कंपनी में जो इन्वेस्टर हैं, जो ट्रेडर्स हैं, जो ट्रेड कर रहे हैं, जो इन्वेस्ट कर रहे हैं, लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर रहे हैं, उनकी क्या, क्या योगदान उनका रहा है। यहाँ पर आप देखेंगे तो लगभग आपको नज़र आएगा कि बाईस करोड़ के आसपास की कल वॉल्यूम ट्रेड हुआ था एनएससी और बीएसई के ऊपर, जो कि बहुत बड़ा नंबर हम कह सकते हैं, जिसमें डिलीवरी परसेंटेज बहुत कम रहा है, तीन करोड़ पंद्रह परसेंट के आसपास। डिलीवरी परसेंटेज ज़्यादा होना चाहिए लेकिन यहाँ पर कम है, तो कह सकते हैं कि लोगों ने आज खरीदो आज बेचो ट्रेड ज़्यादा किया है, लेकिन ये नहीं सोचा कि भाई ये कंपनी भविष्य में भी अच्छा करेगी। कुछ ही इन्वेस्टर हैं जिन्होंने लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड किया है। अभी मार्केट क्लोज नहीं हुई है, ऑलमोस्ट लगभग हम कह सकते हैं कि काफ़ी टाइम बचा और चौदह करोड़ तक का वॉल्यूम ट्रेड हो चुका है। अगर वॉल्यूम इसी स्पीड से चलता रहा तो ये बाईस करोड़ का जो वॉल्यूम है इसको भी कंपनी हिट कर सकती है या इसको इसके आगे भी निकल सकती है।
यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट रहेगा कि वॉल्यूम के साथ साथ डिलीवरी कितना ट्रेड होता है। अगर आज का डिलीवरी परसेंटेज 30% के आसपास रहा या 30% से ज़्यादा हुआ तो सिग्नल बहुत अच्छा कहलाएगा। और मैं बीएसई इंडिया की वेबसाइट पे फ़िलहाल अभी तक का डिलीवरी परसेंटेज ज़रूर देखना चाहूँगा। इससे हमें काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा कि भाई कंपनी में फ़िलहाल चल क्या रहा है। मैंने लिखा इंडियन रेलवे एनर्जी और यहाँ, यहाँ पर हमें समझ में आता है Indian renewable energy development agency limited का जो स्टॉक है ओपन आ गया। मैं सिंपली क्लिक करता हूँ तो मेरे सामने जो स्टॉक है खुल जाता है। अब आप इधर देखेंगे तो आपको नज़र आएगा कि जो डिलीवरी परसेंटेज है वो 12% के आसपास है। तो ये चीज़ हमें इधर देखने को मिल रही है। Indian renewable energy Dev agency के द्वारा जो डिलीवरी परसेंटेज है वो अभी भी कमज़ोर है। यहाँ पर परसेंटेज नंबर और बढ़ना चाहिए। थोड़ा और डिटेल में समझते हैं और यहाँ पर आप देखेंगे तो कंपनी का आपको शॉर्ट एनालिसिस देखने को मिलेगा जिसमें अच्छी खासी स्ट्रेंथ है, यानी 10 कंपनी में स्ट्रेंथ है, दो वीकनेसेस हैं, दो अपॉर्चुनिटीज़ हैं और दो ही थ्रेट हैं। अभी गाइज हो सकता है कि मैंने इधर रेलवे बोल दिया हो, मुझे आइडिया नहीं है, लेकिन आ, ये रिन्यूएबल है, Indian renewable energy Dev agency limited company है, इसका नाम ये है और ज़्यादातर इसको IREDA के नाम से ही जानते हैं। तो नाम पे नहीं जाते, आपको ये स्टॉक इधर नज़र आ रहा है। एनएससी के ऊपर जो इसका कोड है IRDA है, आप सर्च करेंगे तो आपके सामने स्टॉक खुल जाएगा। अब सीधा न्यूज़ की बात कर लेते हैं क्योंकि न्यूज़ भी बहुत ज़रूरी है जानना। यहाँ पर हमें कुछ चीज़ें देखने को मिल रही हैं, जैसे कि इस बार कंपनी का जो क्वार्टर वन का रिजल्ट रहेगा वो बहुत अच्छा आने वाला है और टारगेट भी काफ़ी अच्छे बताए जा रहे हैं कंपनी को लेकर। टारगेट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको नज़र आएगा कि कंपनी को लेकर जो टारगेट बताए जा रहे हैं वो ऐसा बोला जा रहा है कि भाई स्टॉक में ज़बरदस्त तेज़ी आ सकती है और 400 पार ये स्टॉक जा सकता है, यानी 400 रुपये की ग्रोथ को भी क्रॉस कर सकता है, ऐसे दावे किए जा रहे हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको इधर नज़र आएगा कि भाई तीन सौ बयासी रुपये तक का भी टारगेट दिया गया है। मैं मनी कंट्रोल का एक आर्टिकल आपके सामने रखूँगा जिसमें आपको देखने को मिलेगा, ये आर्टिकल 22 मई 2024 का है, यानी कि थोड़ा पुराना आर्टिकल है, लेकिन इस आर्टिकल में हमें देखने को मिल रहा है कि जो IREDA company है वो एफपीओ अपना फिर से कंसीडर कर रही है और यानी कि कंपनी अगर एफपीओ लेके आएगी तो कंपनी के हाथ में पैसा आएगा और उस पैसे का यूज़ कंपनी अच्छे कामों में कर सकती है, अपने आप को ग्रो करने में और अपनी जो इन्वेस्टमेंट है उसको और बड़ा करने में। तो इस तरह का कंपनी एफपीओ आने वाले टाइम में ला सकती है, यानी कि कंपनी सेकंड हाफ में फंड राइज कर सकती है। तो ये चीज़ हमें इधर देखने को मिल रही है। बाकी अगर मैं एनएससी की वेबसाइट पे डेटा आपके सामने रखूं कि फ़िलहाल इन्वेस्टर और ट्रेडर किस तरह से इस कंपनी को देख रहे हैं, तो यहाँ पर आप देखिए मैंने एनएससी की वेबसाइट खोली हुई है और इधर मैंने स्टॉक भी खोला हुआ है Indian renewable energy development agency limited company, और आपको देखने को मिलेगा कि लगभग 82 लाख 19,000 के आसपास की सेल क्वांटिटी है, यानी कि सेलर्स काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हैं इस कंपनी में फ़िलहाल अभी तो।
वहीं बाय क्वांटिटी की बात करें तो 82 लाख के आसपास ही आपको बाय क्वांटिटी भी देखने को मिलेगी। सिनेरियो बहुत ही क्लोज़ है, सिचुएशन बहुत ही क्लोज़ है। जिस परसेंटेज से बायर्स खरीद रहे हैं इस कंपनी के स्टॉक्स को और उसी परसेंटेज के दर से सेलर्स भी बेच रहे हैं, यानी बेचने वाले भी बहुत ही ज़्यादा स्पीडली कंपनी के स्टॉक्स को बेच रहे हैं और ख़रीदने वाले भी बहुत ही स्पीडली स्टॉक को खरीद रहे हैं और इसीलिए ये जो क्वांटिटी है ऑलमोस्ट सेम सी ही आ जाती है। अब यहाँ पर अगर आप प्री ओपन मार्केट देखते हैं तो भाई स्टॉक तीन सौ चालीस रुपये तक जा सकता है, लेकिन उससे पहले स्टॉक को 325 के टारगेट को हिट करना होगा। अगर ये कंपनी 325 के टारगेट को हिट करती है तो 222 के आसपास की बाय क्वांटिटी लग जाएगी। 330 के टारगेट को हिट करेगी तुरंत, जिसमें 305 की बाय क्वांटिटी लग जाएगी और 340 में ये कंपनी 5000 के आसपास की बाय क्वांटिटी लगा देगी और तीन सौ चालीस पॉइंट बयालीस रुपये पे ये 4000 की बाय क्वांटिटी लगाकर आपको एक तरह से ग्रोथ कराएगी। तो ओवरऑल कह सकते हैं कि भाई तीन सौ चालीस रुपये तक जाने की काफ़ी ज़्यादा संभावनाएं हैं और 5 लाख के आसपास की बाय क्वांटिटी भी आपको देखने को मिलेगी। वहीं 1 लाख के आसपास की आपको सेल क्वांटिटी देखने को मिलेगी, जो कि संकेत करता है कि हाँ आ, मतलब शेयर नीचे कम जाने के चांसेस हैं, ऊपर बढ़ने के चांसेस ज़्यादा हैं। बट अगर ये नीचे जाता है तो दो सौ तीस रुपये तक गिर सकता है। पहले दो सौ बयासी रुपये पे जाएगा, फिर दो सौ तीस, दो सौ उनतीस, छब्बीस, सत्ताईस, लास्ट ईयर दो सौ छब्बीस रुपये तक नीचे गिर सकता है। तो ये सिनेरियो फिलहाल अभी प्री ओपन मार्केट दिखा रहा है। हिस्टोरिकल डेटा में हम कह सकते हैं कि ज़बरदस्त नंबर ऑफ़ ट्रेड हो रहे हैं। जहां कंपनी चार लाख सत्रह हज़ार के आसपास की नंबर ऑफ़ ट्रेड करती थी, वो बढ़कर नौ लाख इकहत्तर हज़ार के आसपास आ गई, यानी कि दस लाख के arounded company number of trade कर रही है अभी के टाइम पे। तो गाइज़ ये अपडेट भी हमें काफ़ी इंपॉर्टेंट लग रही है और रिन्यूएबल सेक्टर की जितनी भी कंपनीज़ हैं उनमें तेज़ी तो हमें ऑलरेडी देखने को मिली है। Indian renewable energy development agency जो कंपनी है, अगर हम इस कंपनी के इंपॉर्टेंट रिसोर्स पे नज़र डालें कि इंपॉर्टेंट रिसोर्स क्या कहते हैं, तो हमें समझ में आता है कि जो कंपनी का मार्केट कैप है वो 81,000 करोड़ का है, यानी अच्छे खासे लार्ज कैप के साथ ये कंपनी हमें देखने को मिलती है। और अगर हम रिटर्न की बात करें, यानी कि अगर आप इस कंपनी में निवेश करते हैं, पैसा लगाते हैं, तो आपको कितना ये कंपनी रिटर्न दे सकती है, तो बहुत हायर चांसेस हैं कि ये कंपनी का रिटर्न है वो 17% तो है, यानी 17% का रिटर्न तो आपको मिलना ही मिलना है रिटर्न ऑन इक्विटी के तहत। बाकी शेयर प्राइस बढ़ता है, किस स्पीड से बढ़ता है, तो वो तो अलग रिटर्न है आपका, वो तो अलग ही ग्रोथ हम कह सकते हैं। फ्री कैश फ्लो की बात करें तो कंपनी का माइनस में ग्यारह हज़ार करोड़ चल रहा है, जो कि बहुत ही क्लियरली संकेत है कि कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट इतने अच्छे नहीं हैं कि कंपनी अपना फ्री कैश फ्लो पॉजिटिव कर पाए।
कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट सिर्फ इतने ही आ रहे हैं कि कंपनी अपने खर्चे को उठा पा रही है और उसमें भी कभी कभार डाउन हो जाता है खर्चा कंपनी का। पाइट्रोसिक स्कोर इसी वजह से कंपनी का फोर है, यानी फाइनेंशियली कंपनी बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं है कि हम बोलें कि कंपनी अच्छी खासी मजबूत कंपनी है। और यहाँ पर मनी कंट्रोल पे भी एक बार पाइट्रोसिक स्कोर को चेक कर लेते हैं। आप देखेंगे तो आपको इधर फाइव नज़र आएगा, यानी कंपनी काफ़ी ज़्यादा एवरेज है, फाइनेंशियली मजबूत नहीं है। तो पाइट्रोसिक स्कोर हमने देखा कंपनी का, हमने ये जाना कि भाई कंपनी के ऊपर जो कर्ज है वो कितना है। आपको बताना चाहूँगा 81,000 करोड़ की कंपनी है और कंपनी के ऊपर 49,000 करोड़ का कर्ज है। पचास का पचास हज़ार करोड़ के आसपास का कर्ज कंपनी के ऊपर है, अस्सी हज़ार करोड़ की कंपनी है जो, तो जिसकी वजह से डेट टू इक्विटी 5.80 चला जाता है, यानी बहुत हायर कर्ज इस कंपनी के ऊपर है। तो गाइज आप क्या सोचते हैं इस कंपनी के रिगार्डिंग, कमेंट करके बता सकते हैं। ये बात बहुत ही सिंपल है कि भाई कंपनी में नेगेटिविटी भी काफ़ी ज़्यादा है और पॉजिटिविटी भी काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन जो कंपनी का share price up and down होता है वो न्यूज़ की वजह से होता है और कंपनी की जो न्यूज़ इस टाइम निकल के आ रही है वो काफ़ी पॉजिटिव है, जिसका इम्पैक्ट पाँच दिनों में कंपनी का 27% बढ़ना भी दिखाता है। तो गाइज़ अब आप क्या सोचते हैं कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी इस कंपनी के रिगार्डिंग कोई भी छोटी बड़ी अपडेट, न्यूज़ या फिर कोई ह्यूमर आता है तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगा। किसी भी तरह का कोई बाय सेल होल्ड रिकमेंडेशन नहीं है, ना ही आपको कोई फाइनेंशियल एडवाइस है, बिकॉज मैं फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं हूँ तो मैं आपको ये चीज़ें एडवाइस नहीं कर सकता, लेकिन इस कंपनी के रिगार्डिंग जो भी न्यूज़ होगी वो सबसे पहले कवर करने की कोशिश करूँगा। तो गाइज़ मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and good bye.